Welcome back to our YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा cheesy peasy white sauce pasta. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक चौड़े पैन में पानी को बॉईल करने के लिए रख देना है। हम MTR company का पास्ता यूज़ कर रहे हैं, जिसका शेप कुछ इस तरह से है। ये देखिए, आप किसी भी कंपनी का कोई से भी शेप का पास्ता यूज़ कर सकते हैं जो मार्केट में ईज़िली अवेलेबल है। ये देखिए, हमारा जो वाटर है वो बॉयल हो गया है। अब हमें इसमें 1 टीस्पून ऑयल ऐड कर लेंगे और 1 टेबलस्पून नमक भी ऐड कर लेंगे। ये पास्ते का पैकेट हमारा 180 ग्राम का है, जिसमें 3 से 4 लोगों का पास्ता ईज़िली बन जाएगा। हमने बॉयल वाटर में अपना सारा पास्ता डाल दिया है। हमें यहाँ पे दो चीज़ों का ध्यान रखना है। टिप नंबर 1, जैसे ही हम सॉल्ट ऐड करेंगे उसके तुरंत बाद हमें पास्ता वाटर में ऐड कर देना है, ताकि नमक का स्वाद हमारे पास्ते में अच्छे से आ जाए और हमारा पास्ता ब्लैंड ना लगे। टिप नंबर 2, ऑयल हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि हमारा पास्ता आपस में ना चिपके। हमें 6 से 7 मिनट तक पास्ता को पकाना है और हमें सिर्फ 80 टू 85% पास्ता को पकाएंगे, क्योंकि हमें पास्ता को बाद में भी कुक करना है। ये ध्यान रखें कि हमारा पास्ता ओवर कुक ना हो। ये देखिए, हमारा पास्ता 80 टू 85% तक कुक हो गया है। बस इसी तरह से हमारा पास्ता कुक होना चाहिए। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसका सारा पानी स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करने के तुरंत बाद हमें अपने पास्ता को ठंडे पानी से धो लेना है, जिससे कि हमारा पास्ता एक दूसरे में ना चिपके। अब हमें एक पैन में 2 से 3 टीस्पून ऑयल ले लेना है। हम वेजीज़ में ओनियन, कैप्सिकम और कैरेट को यूज़ कर रहे हैं। अब हमारा तेल गरम हो गया है। सबसे पहले हम ओनियन को पका लेंगे और हम ओनियन को तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे। हमारा जो प्याज है कुछ इस तरह से दिखेगा पकने के बाद। अब हम इसमें बाकी दोनों वेजीज़ को भी ऐड कर लेंगे और 2 से 3 मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। अब हम इसमें बॉइल्ड कॉर्न ऐड कर लेंगे। कॉर्न ऐड करने के बाद हमें इसमें 1 टीस्पून ब्लैक पेपर ऐड करना है और स्वाद अनुसार हमें नमक भी ऐड कर लेना है। ध्यान रहे, हमने पास्ता में भी नमक ऐड किया है और बाद में भी हमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करना है। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। तो अब हम आते हैं अपने टिप नंबर 3 पे। हमें अपनी सारी वेजीज़ को टोटल 5 से 6 मिनट ही पकाना है, जिससे उनकी क्रंचीनेस बनी रहे। अब हमारी वेजीज़ अच्छे से कुक हो गई है, तो हम गैस बंद करके इसे साइड में रख देंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं वाइट सॉस बनाने।
जिसके लिए हमें सबसे पहले पैन में बटर ले लेना है और अच्छे से बटर को मेल्ट कर लेना है। हमारा बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें 3 टेबलस्पून मैदा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से 3 से 4 मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि जो हमारा मैदा है उसका कच्चापन चला जाए। टिप नंबर 4, हमने जितनी क्वांटिटी में बटर लिया है हमें उतनी ही क्वांटिटी में मैदा भी यूज़ करना है। ये देखिए, जो हमारा मैदा है वो अच्छे से अब भुन चुका है और इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है। अब हम इसमें धीरे-धीरे मिल्क ऐड करेंगे और कंटिन्यूसली इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि इसमें लम्स ना बने। कुछ इस तरह से हमें मिल्क को ऐड करते रहना है और अच्छे से मिक्स करते जाना है। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक हमारा एक क्रीमी सा टेक्सचर ना बन जाए। हमने इसमें 1.5 कप दूध का इस्तेमाल किया है। ये देखिए, जो हमारा क्रीमी टेक्सचर है कुछ इस तरह से बन करके तैयार हो गया है। ये ध्यान रखें कि हमारा वाइट सॉस ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून मिक्स्ड हर्ब्स, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी चिल्ली फ्लेक्स और ब्लैक पेपर। फिर हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम अपने सॉस में वेजीज़ को और पास्ता को ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। टिप नंबर 5, अगर आपको अपना पास्ता बहुत गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें 2 टेबलस्पून मिल्क या वाटर भी ऐड कर सकते हैं। 2 मिनट कुक करने के बाद हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे और इसमें हम सबसे फेवरेट इंग्रेडिएंट चीज़ को ऐड करेंगे। हमने यहाँ यूज़ किया है अमूल का चीज़। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारा यम्मी और delicious cheesy white sauce pasta बन करके रेडी हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। अब हम इसे गार्निश कर लेंगे। उसके लिए हमें थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब्स डालना है, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और चीज़ को स्प्रिंकल कर देना है। ये देखिए, हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल का वाइट चीज़ सॉस पास्ता बन करके रेडी है। हमारी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसी तरह की और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। Till then, bye bye.